कि में करोना का कहर जारी है बहुत जादा करोना बढ़ गया है और उसी के नमद्दे नज़र पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक हफ़ते छे दिन का लॉक्डाउन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अंदर उसको देखते वे लॉक्डाउन लगाना बहुत जरूरी हो गया था ये एक तरह से आखरी हत्यार है कोरोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केस्स बढ़ रहे थे ये आखरी हत्यार इस्तेमाल करना ज़रूरी हो गया था लेकिन अभी भी कोरोना का कहर जारी है और कोरोना कम नहीं हो रहा तो इसलिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जन्ता के बीच में भी जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश की सबका मत यही है कि लॉक्डाउन को भी और बढ़ाना चाहिए तो लॉक्डाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह 5 पजे तक के लिए इस दौरान हमने देखा लॉक्डाउन के दौरान की संक्रमन दर पॉजिटिविटी रेट जिसको कहते हैं ये लगबग 36-37 परसेंट तक पहुँच गई आज तक इतनी संक्रमन दर हमने दिल्ली में तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पे लेकिन 36-37 परसेंट तक संक्रमन दर पहुँच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 29 पॉइंट कुछ आई है मैं यह नहीं कहरा कि करोना खतम होने की दिशा में जा रहा है लेकिन यह अभी तक हैं अभी और कुछ दिन देखना पड़ेगा हो सकता है बढ़ जाए हो सकता है कम हो लेकिन हम भगवान से प्रटर्णा करते हैं कि करोना से हम लोगों को मुक्ति मिले पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी ज्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी कमी महसूस हो रही है हमने दिल्ली की इस वक्त जरूरत 700 टन की है और हमें केंद्र सरकार से 480 टन एलोट हुई है कल 10 टन और अलोट किया केंदर सरकार ने 490 टन अब दिल्ली को अलोट हुई है लेकिन ये पूरी अलोटमेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुँची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महामारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुँच रही है ये जो ऑक्सीजन की कमी है दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन पहुँच नहीं रही है जगे जगे से जगे जगे अनी है ये एक बहुत बड़ा कारण है जगे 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 अस्पतालों में महसूस हो रही है लेकिन हमारे ऑफिसर्स हमारे सभी मंत्री गन हमेरे सभी लोग रात रात भर पिछले कुछ दिनों में जब से अस्पताल जहां जहां कमी है वहाँ सप्लायर से मैनिफैक्टरर से ट्रक ड्राइवर से जो ले के आ रहा है उससे फोन करकर के कोशिश कर रहे हैं कि समय पे अस्पताल में पहुँचे मैं यह नहीं कहूंगा कि सारी कोशिशें कामयाब रही कई जगे फेल भी हुए हम लोग और कई जगे हम समय पे ऑक्सिजन पहुचाने में हमारी टीम कामयाब भी हुई तो सबसे पहले तो मैं उनको जो रात रात भर काम करके और अस्पतालों तक ऑक्सिजन पहुचाने की जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं उन सबका मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि इतने मुश्किल समय में इतनी मेहनत कर रहे हैं क्योंकि ओक्सिजन इतनी इस वक्त कीमती है इतनी कम है तो उसका मैनेजमेंट करना बहुत जरूरी है तो उसको मैनेजमेंट करने के लिए भी अब कल से ठोस कदम उठाना चालो किया एक हमने एक वो पोटल टाइप बनाया है और और जारी कर दिये गए हैं जिसमें हर दो-दो घंटे में मैनेफेक्चरर से लेके और अस्पताल तक एंड यूजर तक हर एक को दो-दो घंटे के अंदर अपनी ऑक्सिजन के पोजीशन बतानी पड़ेगी कि मैनेफेक्चर को एक हमारे आफिसज के टिम बताना पड़ेगा कि प्यछले दो घंटे के अंदर कितने ट्रक उसके निकं़ले सप्लायर को बताना पड़ेगा कि कितने ट्रक के अंदर ऑक्मी कि तरफ जा रहे हैं तो इसके अलावा केंद्र सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है कल भी पूरा दि केंदर सरकार के अलग-अलग मंत्रालें के साथ हमारे आफिसेज की टीम बैठी रही और दोनों टीमें केंदर सरकार और दिली सरकार अच्छे से मिलके काम कर रही है और कोशिश की जा रही है कि जो भी सप्लाइज आने में दिक्कत हो रही है उन दिक्कतों को दूर किया जा सके और मैं समझता हूं कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये बहुत ज़ादा अफरात अफरी का जो आलम है ये ठीक हो जाना चाहिए कल मैंने हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी और केंदर सरकार से तो मदद मिल रही है और भी जहां से भी हम लोगों को ऑक्सिजन मिल सके ऑक्सिजन के टैंकर मिल सके पूरी देश से दुनिया भर से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कल देश के सभी मुख्यमंत्रियों को मैंने चिठी लिखी है कि अगर आपके यहां आपके राज्य में गोर्मेंट में या किसी कंपनी में कोई ऑक्सिजन की पॉसिबिलिटी हो तो हमें ऑक्सिजन महिया कराईए ऑक्सिजन टैंकर महिया कराईए कुछ एक राज्यों के साथ मैं सब मिलके काम कर रहे हैं मैं उमीद करता हूँ कि यह जो इतनी बड़ी अमर्जंसी क्रियेट हो गई है इससे हम लोगों को जल्द छुटकारा मिलेगा बहुत बहुत शुक्रिया